Hello everyone, welcome to my YouTube channel Minakshi Maths Classes. आज इस वीडियो में हम करेंगे class seventh chapter number five application of percentage और उसकी वर्कशीट नंबर थ्री करेंगे। क्वेश्चन नंबर वन है, I purchased a watch for rupee three thirty and sold it at a loss of twenty percent, find selling price of the watch. ध्यान से देखो इसमें क्या दिया गया है, I purchased a watch for rupee three hundred thirty. मैंने एक वॉच परचेज़ की है, तो मतलब जब हम कोई चीज़ परचेज़ करते हैं तो हम उसको क्या बोलेंगे, cost price, and sold it at a loss of twenty percent. तो जो हमें यहाँ दिया गया, हम सबसे पहले उसको लिख लेते हैं। तो मुझे दिया गया है cost price, cost price of watch, ये है रुपी थ्री हंड्रेड थर्टी। अब मुझे दिया गया and sold at a loss of twenty percent, यहाँ पर हमें लॉस हुआ है, लॉस इज़ ट्वेंटी परसेंट, ठीक है, लॉस कितना हुआ है ट्वेंटी परसेंट। अब आप देखो इस क्वेश्चन को करने के दो मेथड है, या तो देखो आपको यहाँ फाइंड करना है find selling price of the watch. अगर आपको देखो आपने सिक्स क्लास में याद किए होंगे कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस के फॉर्मूले हमने लर्न किए थे, मैं आपको एक बार लिखवा देती हूँ, उसी की हेल्प से हम करेंगे। यहाँ देखें, इधर मैं लिखूँगी सीपी का फॉर्मूला क्या होता है और यहाँ पर मैं लिखूँगी एसपी का फॉर्मूला क्या होता है, ठीक है। प्रॉफिट या लॉस हो जब, सबसे पहले मैं दोनों किसके लिए लिखूँगी, प्रॉफिट के लिए लिखूँगी, ठीक है। अगर यहाँ सीपी है, ठीक है, ध्यान से देखो फॉर्मूले भी याद करने हैं आपको, क्योंकि फॉर्मूला याद होगा तो क्वेश्चन बहुत ईजीली हो जाएगा, ठीक है। अगर यहाँ पर सीपी है, यहाँ सीपी है तो आप यहाँ लिखोगे एसपी, ठीक है। यहाँ सीपी है तो अभी मैं फॉर्मूला बनवा रही हूँ, आप इसका ये मीनिंग मत सो, सोचना कि सीपी है तो यहाँ एसपी लिख दो, मतलब इक्वल हो गए हैं, इक्वल नहीं है। यहाँ से अगर इधर सीपी है तो आप इधर क्या लिखोगे, एसपी, ठीक है। अब यहाँ देखो, यहाँ एसपी लिखा हुआ है तो आप यहाँ क्या लिखोगे, सीपी, ठीक है, मल्टीप्लाई। दोनों मैं इकट्ठे ही बता रही हूँ आपको और दोनों प्रॉफिट के लिए बताऊँगी, ठीक है। अब आप यहाँ देखो सीपी था तो एसपी आ गया, एसपी था तो सीपी आ गया। अब आपको याद रखना है कि जो सेलिंग प्राइस का फॉर्मूला होता है, ठीक है, एसपी का फॉर्मूला होता है, उसमें यहाँ एक बड़ी चीज़ लिखी जाती है, बस ये याद रखना है, ठीक है। यहाँ पर जो चीज़ लिखी जाएगी वो एक बड़ी सी चीज़ लिखी जाएगी, वो क्या है, हंड्रेड प्लस प्रॉफिट परसेंट, ठीक है। आपको याद रखना है दोनों फॉर्मूले में से सिर्फ आप याद रखोगे कि सेलिंग प्राइस में यहाँ जो चीज़ लिखी जाती है वो थोड़ा बड़ा होता है, हंड्रेड प्लस प्रॉफिट परसेंट और अपॉन में कितना आ जाएगा हंड्रेड। यही दो चीज़ें हैं, हंड्रेड प्लस प्रॉफिट परसेंट। इसमें देखो सेलिंग प्राइस में ये कहाँ लिखा गया है ऊपर, लेकिन कॉस्ट प्राइस में ये ऊपर यहाँ, क्योंकि सेलिंग प्राइस में यहाँ ऊपर बड़ी चीज़ लिखी जाती है तो यहाँ पर उल्टा हो जाएगा, हंड्रेड ऊपर आ जाएगा और नीचे क्या आ जाएगा, हंड्रेड प्लस प्रॉफिट परसेंट, ठीक है। बस याद रख लो कि आप इस वाले फॉर्मूले से याद रख लेना कि सेलिंग प्राइस में यहाँ बड़ी चीज़ लिखी जाती है, सेलिंग प्राइस में बड़ी चीज़ लिखी जाती है तो ऑब्वियस सी बात है कि सीपी में यहाँ पर ये छोटा लिखोगे, लिखने में सिर्फ यहाँ पर आपको ये बता रही हूँ कि एक लिखने में बड़ी सी चीज़ है बस, ठीक है, क्योंकि बच्चों को इसमें क्या होता है, पेपर में होता है तो वहाँ कंफ्यूज हो जाते हैं वो कि इसमें पता नहीं ऊपर लिखना था या नीचे लिखना था, ठीक है। वैसे तो आप कई बार प्रैक्टिस करोगे तो आपको आ ही जाएगा। ये दोनों प्रॉफिट के हैं तो लॉस में क्या करेंगे, अगर लॉस हुआ है तो क्या करेंगे, S P multiply hundred divided by hundred, यहाँ पर प्लस था तो यहाँ माइनस लॉस परसेंट आ जाएगा। यहाँ पर क्या आएगा सेलिंग प्राइस में, सी पी मल्टीप्लाई हंड्रेड, यहाँ आ जाएगा minus profit percentage divided by hundred, ठीक है, नहीं सॉरी लॉस परसेंट, लॉस होगा तो माइनस करेंगे, प्रॉफिट होगा तो प्लस करेंगे। अगर आपको ये फॉर्मूले याद हैं तो आप इसकी हेल्प से बहुत ईजीली कर सकते हो और ये आपको सिक्स क्लास से ही आते हैं। तो अब मुझे यहाँ से निकालना है find selling price of watch, तो हम यहाँ लिखेंगे therefore selling price of watch, उसका फॉर्मूला क्या है, अब यहाँ एस पी है तो हम यहाँ क्या लिखेंगे सी पी मल्टीप्लाई, मैंने बताया था एस पी का फॉर्मूला बड़ा होता है तो यहाँ आएगा हंड्रेड, लॉस है तो माइनस लॉस परसेंट, लिखने में चीज़ बड़ी सी आएगी, अपॉन में क्या आएगा हंड्रेड। तो यहाँ पे देखो सेलिंग प्राइस कितना है three thirty multiply hundred minus loss percent, loss कितना है ट्वेंटी। अब आप यहाँ देखो लॉस परसेंटेज, अब आप यहाँ पर ऐसे ट्वेंटी परसेंट मत लिखना, ठीक है, जब यहाँ लिखा गया है लॉस परसेंट, ठीक है, तो लॉस परसेंट की वैल्यू सिर्फ यहाँ पर कितनी है ट्वेंटी, तो यहाँ पर लिखा जाएगा ट्वेंटी एंड अपॉन में आ जाएगा हमारे पास वन हंड्रेड। तो यहाँ से देखो three hundred thirty multiply hundred में से ट्वेंटी माइनस करेंगे तो आएगा एट्टी, अपॉन में आ जाएगा वन हंड्रेड। इस वाले जीरो से ये वाले जीरो कैंसिल, इस वाले जीरो से ये वाले जीरो कैंसिल, ठीक है। अब इसको मल्टीप्लाई करेंगे हमारा आंसर आ जाएगा एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर, एट थ्री ज़ा twenty four, twenty four plus two कर देंगे तो ट्वेंटी सिक्स, तो यहाँ से आ जाएगा टू हंड्रेड सिक्सटी फोर, ठीक है। तो जो आपकी ये वॉच है, ये वॉच का सेलिंग प्राइस कितना है टू हंड्रेड सिक्सटी फोर, यही आपका क्या आ जाएगा आंसर। नेक्स्ट है question number two, By selling a TV for rupee 8,000, a shopkeeper loses 20% of his cost. If he sells it for rupee 11,000, what profit or loss percent would be there for him? पहले एक बार ध्यान से समझो, स्टेटमेंट को ही समझना ज़्यादा ज़रूरी है। बाय सेलिंग अ टीवी, अगर एक टीवी को सेल, सेलिंग मतलब उसको सेल कर दिया, सेलिंग प्राइस है, by selling a TV for rupee eight thousand, a shopkeeper loses, loses का मतलब यहाँ उसे लॉस हुआ है, a shopkeeper loses twenty percent of his cost. If he sells it for rupee eleven thousand, अगर वो उसको इलेवन थाउजेंड में बेचता, what profit और loss percent would be there for him. अब यहाँ दो कंडीशन है, ठीक है, यहाँ पर दो कंडीशन है। एक तो कंडीशन ये है कि वो एट थाउजेंड में बेच चुका है, उसने बेच दिया है, ठीक है, जैसे उसने बेच दिया, उसको पता चला कि उसको ट्वेंटी परसेंट का लॉस हुआ, तो वो बाद में बैठ के सोच रहा है कि अगर मैं इसको इलेवन थाउजेंड रुपीज़ में बेचता तो मुझे प्रॉफिट होता है, लॉस होता है, ठीक है। ये दो कंडीशन है, तो मैं यहाँ पर लिखती हूँ केस वन।
ठीक है, केस वन यहाँ पर और यहाँ पर हम करेंगे केस टू। ठीक है, अब पहली कंडीशन क्या है, selling, by selling a TV for rupee eight thousand. तो मुझे यहाँ दिया गया है सेलिंग प्राइस ऑफ टीवी, ये कितना दिया गया है, रुपी एट थाउजेंड। क्लियर है। अब यहाँ पर उसने बताया कि उसको लॉस कितने का हुआ, ट्वेंटी परसेंट का। तो यहाँ मुझे दिया गया लॉस परसेंटेज कितनी है, ट्वेंटी परसेंट। आप एक चीज़ देखो, ये जो परसेंटेज का सिंबल होता है, या तो आप उसको लॉस ऐसे लिखोगे लॉस परसेंटेज, तो आप यहाँ सिंपल ट्वेंटी लिखोगे। ठीक है, अगर आप यहाँ सिंपल लॉस लिख, मतलब ये परसेंटेज का सिंबल है वो या तो यहाँ लगेगा या यहाँ, एक जगह ही लगाओगे, दोनों जगह नहीं लगाना है। ठीक है, अब मुझे बताना है, अब देखो, अब पहल, पहला हमारा पर्पस यहाँ हमें क्या करना है, हमारा टारगेट ये है कि मुझे ये तो पता है कि जो दुकानदार है उसने उसको एट थाउजेंड रुपीज़ में सेल किया है, लेकिन जो दुकानदार है वो खुद भी तो कितने का लेके आया होगा ना। खुद पह, पहले जो भी कोई दुकानदार होता है वो पहले कोई चीज़ खुद परचेज करता है, बाद में आगे कस्टमर को दे देता है। तो पहले हम यहाँ ये निकालेंगे कि जो वो दुकानदार है उसने खुद कितने रुपये में वो टीवी परचेज़ किया था। ठीक है, तो मैं यहाँ से उसका कॉस्ट प्राइस निकालूंगी। कॉस्ट प्राइस ये होता है ना कि जितने पे वो खुद परचेज़ करके लाया होगा, कॉस्ट प्राइस ऑफ टीवी। ठीक है, अब आप देखो आपके पास सेलिंग प्राइस भी है, आपके पास लॉस भी है, तो अगर आप यहाँ कॉस्ट प्राइस का फॉर्मूला लगाओगे तो आप निकाल सकते हो कि उसका कॉस्ट प्राइस कितना आएगा। तो मैंने आपको बताया था जब यहाँ सी पी है तो यहाँ क्या लिखेंगे, एस पी मल्टीप्लाई। ठीक है, अब सी पी का तो फॉर्मूला छोटा है तो यहाँ ऊपर आप हंड्रेड लिखोगे और यहाँ आ जाएगा hundred minus loss percent, loss है तो यहाँ आ जाएगा लॉस परसेंटेज। फॉर्मूला याद रखो आप, जैसे भी आप याद कर सकते हो। सेलिंग प्राइस है इसका एट थाउजेंड मल्टीप्लाई वन हंड्रेड, यहाँ पर आएगा one hundred minus loss percentage. अब यहाँ देखो लॉस की जगह सिर्फ आप यहाँ से न्यूमेरिकल वैल्यू उठाओ, परसेंटेज का सिंबल मत उठाना। मैंने आपको बोला था ये परसेंटेज आप या तो यहाँ लगा सकते हो या यहाँ। अगर मैं इसको यहाँ से हटा के यहाँ लिखूंगी लॉस परसेंटेज तो उसकी वैल्यू सिर्फ ट्वेंटी है। ठीक है, तो यहाँ से अब इसको सोल्व कर लेते हैं। Eight thousand multiply by one hundred and divided by one hundred में से ट्वेंटी माइनस करेंगे एट्टी, एक ज़ीरो से एक ज़ीरो कैंसिल, एट वन ज़ा एट, एट वन ज़ा एट, डबल ज़ीरो, तो यहाँ से आएगा वन, टू ज़ीरो यहाँ पर है, टू ज़ीरो है, तो यहाँ फोर ज़ीरोज़ आ जाएंगी। ठीक है, तो ये कितना आ जाएगा टेन थाउजेंड। जो वो टीवी है उसको दुकानदार ने खुद कितने रुपीज़ में परचेज़ किया था, टेन थाउजेंड में। ठीक है, अब यहाँ तो हमें पता चल गया कि दुकानदार उसको खुद टेन थाउजेंड में परचेज़ करके लेके आया था। अब आप यहाँ मुझे पता चल गया कि जो कॉस्ट प्राइस है टीवी का वो कितना है, रुपी टेन थाउजेंड। ठीक है, अब मुझे इसमें से यहाँ ये बताना है, अब उन्होंने क्या बोला है, if he sells it for rupee eleven thousand, उसने खुद तो उसको टेन थाउजेंड में दस हज़ार रुपये में लिया था, लेकिन अगर वो उसको बेच देता है इलेवन थाउजेंड पे, मतलब उसका अगर वो उसका सेलिंग प्राइस कितना रखता है, सेलिंग प्राइस ऑफ वो टीवी उसका कितना रखता है, इलेवन थाउजेंड। ठीक है, What profit or loss would be there for him, तो उसको कितने रुपए का प्रॉफिट या लॉस होता है, ठीक है। अब आप यहाँ से देखो, देखो आप खुद सोचो, आप एक टीवी टेन थाउजेंड में खुद लेके आए, आपने उसको आगे किसी कस्टमर को इलेवन थाउजेंड में बेच दिया, तो प्रॉफिट हुआ है लॉस हुआ है। जब ज़्यादा में बेच देते हैं तो क्या होता है, प्रॉफिट। तो यहाँ पर हमें हुआ है प्रॉफिट, और प्रॉफिट का फॉर्मूला क्या होता है, एसपी में से सीपी माइनस करना है, सेलिंग प्राइस में से कॉस्ट प्राइस को क्या करेंगे माइनस, इलेवन थाउजेंड में से यहाँ हम माइनस कर देंगे टेन थाउजेंड, तो ये आ जाएगा वन थाउजेंड, ठीक है। तो यहाँ पर प्रॉफिट कितने का हुआ है, प्रॉफिट हुआ है वन थाउजेंड का, और यही आपका क्या आ जाएगा आंसर। तो यहाँ पर इस वीडियो में मैंने आपको क्वेश्चन नंबर वन और टू करवाया है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में करवाऊंगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें। Thank you so much.